Hello friends, this is Varsha, welcome back to Varsha's Academy. Eklavya शिक्षक भर्ती में आज का टॉपिक है आपका बच्चों का बचाव एवं सुरक्षा सुनिश्चित करना। ठीक है, ये आपका एडमिनिस्ट्रेटिव एप्टीट्यूड का टॉपिक है, टॉपिक नंबर थ्री है। घटना चक्र के क्वेश्चंस हो रहे हैं जिसमें ऑल टोटल सिक्स टॉपिक दिए गए हैं एडमिनिस्ट्रेटिव एप्टीट्यूड के, जिसका आज थ्री पार्ट है। ओके, तो पहले की जो क्लासेस हुई हैं उनको ज़रूर देख लीजिएगा, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं ये क्वेश्चंस। विद एक्सप्लेनेशन हम यहाँ पर बात करेंगे। पहला है, एक छात्रावास वार्डन में कौन सा गुण होना चाहिए? तो व्यवहारवादी, नियमों को लागू करने की दृढ़ता, धैर्य और सहानुभूति या उपयुक्त सभी। तो एक छात्रावास वार्डन में व्यवहारवादी भी उसका होना, उसको होना चाहिए, नियमों को लागू करने की दृढ़ता भी होनी चाहिए और धैर्य और सहानुभूति ये बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। ठीक है, ये सारी ही चीज़ें एक hostel warden में ये सारे ही गुण होने चाहिए। क्वेश्चन नंबर टू है, छात्रावास सुरक्षा के संदर्भ में सीसीटीवी का क्या अर्थ है? तो इसका मतलब क्या होता है? क्लोज्ड सर्किट टेलीविजन। ठीक है, इसे प्रायः वीडियो निगरानी के रूप में जाना जाता है। ठीक है, सीसीटीवी लगाने बहुत ज़रूरी होते हैं जिनसे आप बच्चों की गतिविधियों पर अच्छे से नज़र रखने, रख पाएंगे। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर थ्री, छात्र गोपनीयता के संदर्भ में E F E R P A का क्या अर्थ होता है? तो इसका अर्थ होता है पारिवारिक शिक्षा अधिकार और गोपनीयता अधिनियम। ओके, ये एक संघीय कानून है जो संभावित नियोक्ताओं, सार्वजनिक रूप से वित्त पोषित शैक्षणिक संस्थानों और विदेशी सरकारों जैसी सार्वजनिक संस्थाओं और शैक्षिक जानकारी और रिकॉर्ड तक पहुंच को नियंत्रित करता है। ओके, नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फोर, जिले का कौन सा अधिकारी छात्रावासों की जांच के लिए मॉनिटरिंग का गठन करता है? तो वो जिलाधिकारी होते हैं। जिले के छात्रावासों की जांच के लिए जिलाधिकारी एक मॉनिटरिंग समिति का गठन करते हैं और मॉनिटरिंग समिति की रिपोर्ट का अवलोकन भी जिलाधिकारी समय-समय पर करते रहते हैं। ठीक है, यहाँ पर बेसिक शिक्षा अधिकारी नहीं होगा, ये याद रखिएगा। नेक्स्ट है, चिकित्सीय आपात स्थिति में वार्डन को सर्वप्रथम क्या करना चाहिए? तो छात्र को तुरंत नज़दीकी अस्पताल ले जाना चाहिए। ठीक है, आप ये नहीं सोच सकते कि भैया उनके माँ पापा आ जाएंगे तब हम बच्चे को लेकर जाएंगे, तब तक हो सकता है उसकी हालत और बिगड़ जाए। तो सबसे पहले क्या होता है, प्राथमिक चिकित्सा देना। अगर आप अपने पास की फर्स्ट एड का यूज़ करके उसका, उसकी हेल्प नहीं कर पा रहे हैं तो तुरंत उसको नज़दीकी अस्पताल ले जाना चाहिए। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सिक्स, प्रत्येक बच्चे, प्रत्येक कमरे की जांच वार्डन द्वारा की जानी चाहिए, तो कितनी? प्रतिदिन में एक बार। ये आपको सुबह के जो वीडियो है उसमें दिखाया गया, बता दिया गया था। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सेवन, छात्रावास में प्रवेश से पहले निम्न में कौन सी चिकित्सीय जांच कराई जाती है? तो H I V, C B C, hepatitis B, ये सारी ही जांचें हैं जो बच्चे की करा लेनी चाहिए, तब उसको हॉस्टल में रखा जाना चाहिए।
क्वेश्चन नंबर एट है, प्राथमिक चिकित्सा के संदर्भ में एबीसी का पूर्ण रूप क्या है? ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसका मतलब होता है एयरवे ब्रीथिंग सर्कुलेशन। ठीक है, क्या होता है एयरवे ब्रीथिंग सर्कुलेशन? एयरवे का मतलब क्या है? अर्थात वायु मार्ग अवरुद्ध। वायु मार्ग किसी व्यक्ति को सांस लेने की क्षमता को प्रभावित कर सकता है। इस कारण प्राथमिक उपचार के दौरान वायु मार्ग को निश्चित कर लेना चाहिए कि वो ठीक है या नहीं। Then breathing का मतलब प्राथमिक उपचार के दौरान यह निर्धारित करना महत्वपूर्ण है कि कोई व्यक्ति सांस ले रहा है या नहीं। ठीक है, सर्कुलेशन मतलब परिसंच-, परिसंचरण, सांस लेने से रक्त ऑक्सीजन से समृद्ध होता है। तो ये हृदय की धड़कन है जो इस ऑक्सीजन को पूरे शरीर में पहुंचाती है। ओके, नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर नाइन, वार्डन छात्रावास कर्मचारियों और छात्रों के बीच विवादों को कैसे संभालता है? तो निष्पक्ष समाधान हेतु पक्षों के बीच मध्यस्थता करके। किसी भी पार्टी को, किसी भी पक्ष को ये नहीं लगना चाहिए कि आप उसके साथ में गलत कर रहे हैं या दूसरे का ज़्यादा पक्ष ले रहे हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर टेन, छात्रावास में आपातकालीन तैयारी में शामिल है तो आपातकालीन अभ्यास करते रहना चाहिए समय समय पर। समयबद्ध संचार यानी कि बच्चों से कम्युनिकेशन रखना चाहिए। निकासी प्रक्रियाएं सुनिश्चित करना चाहिए। I think ये सी पॉइंट बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। बच्चों को निकासी प्रक्रियाओं के बारे में भी पता होना चाहिए कि कभी अगर इस तरह की सिचुएशन आ जाती है तो कहाँ से उनको निकलकर हॉस्टल खाली करना है। ठीक है, तो ये उपर्युक्त सभी यहाँ पर सही ऑप्शन है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर इलेवन, छात्रावास में रहने वाले छात्रों को सामान्य चोटों एवं बीमारियों से निपटने में प्राथमिक चिकित्सा किट की व्यवस्था करना किसकी जिम्मेदारी है? तो ये छात्रावास वार्डन की जिम्मेदारी है। ओके, नेक्स्ट है ट्वेल्व, छात्रावास वार्डन को छात्रों की शिकायतों का समाधान किस प्रकार करना चाहिए? तो निष्पक्ष और सहानुभूतिपूर्ण ढंग से। ओके, क्वेश्चन नंबर थर्टीन की यहाँ पर बात करते हैं। छात्रावास वार्डन को क्या जानना आवश्यक है? तो बाल सुरक्षा अधिनियम जानना उनके लिए बहुत ज़रूरी है। इसीलिए आपको एक्ट पढ़ाए जा रहे हैं ताकि आपको वो सारी एक्ट अच्छे से पता होने चाहिए कि कब कब बच्चे को किस सिचुएशन में अगर वो फंस रहा है तो उसको निकालने के लिए आप किसके पास जाकर मदद ले सकते हैं। ओके, छात्रावास में शांति व्यवस्था कायम रखने के लिए निम्नलिखित में से क्या सहायक कदम है? तो छात्रों के मध्य सामुदायिक भावना का विकास, मैत्रीपूर्ण माहौल को बढ़ावा देना, निरंतर संवाद की प्रक्रिया जारी रखना। तो इसका राइट ऑप्शन है उपर्युक्त सभी। ओके, नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, बच्चों के लिए इंटरनेट सुरक्षा सुनिश्चित करने में निम्न में कौन सा एक महत्वपूर्ण कदम है? तो ऑनलाइन गतिविधियों की निगरानी रखना। ठीक है, कि बच्चे इंटरनेट पर क्या सर्च कर रहे हैं, क्या देख रहे हैं, वो जानना एक hostel warden के लिए ही नहीं, बच्चों के माता-पिता के लिए भी बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है आज के समय में। ठीक है, छात्रावास वार्डन बच्चों के मानसिक कल्याण में कैसे योगदान दे सकता है? तो एक सहायक वातावरण प्रदान करना, सहायक वातावरण होना बहुत ज़रूरी है। ओके, क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, छात्रावास वार्डन बाहरी गतिविधियों के दौरान बच्चों की सुरक्षा कैसे सुनिश्चित कर सकता है? गतिविधियों की योजना बनाकर और पर्यवेक्षण के दौरान के द्वारा। ओके, नेक्स्ट है एटीन, निम्नलिखित में कौन सा प्रभावी सुरक्षा संचार रणनीति का हिस्सा नहीं है? तो सुरक्षा के बारे में खुली चर्चा को हतोत्साहित करना। तो किसी भी चीज़ को हतोत्साहित नहीं करना है। किसी भी क्वेश्चंस में अगर निगेटिव वर्ड आता है, निगेटिव ऑप्शंस आते हैं, तो उनको तुरंत आपको एलिमिनेट कर देना है। ठीक है, नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, छात्रों में जिम्मेदार व्यवहार को प्रोत्साहित करने के लिए वार्डन को क्या करना चाहिए? तो छात्रावास के नियमों और दिशा निर्देशों का पालन करने के लिए छात्रों को पुरस्कृत करना चाहिए, जिससे और छात्र भी मोटिवेट हों और वो भी जो नियम हैं, जो दिशा निर्देश हैं, उनका पालन अच्छे से कर सकें। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, वार्डन को छात्रावास में संभावित चोरी की शिकायत मिलती है तो उसकी कार्यशैली क्या होनी चाहिए? तो विवेकपूर्ण और निष्पक्ष तरीके से पूरी जांच करना। ठीक है, घटना से पुलिस को तुरंत अवगत कराएं। तो ये सारी चीज़ें बाद की होती हैं। सबसे पहले आपकी जिम्मेदारी है किसी भी सिचुएशन को हैंडल करना। उसके बाद अगर वो सिचुएशन आपसे हैंडल नहीं होती है तो आप अपने हॉस्टल के ही जो उच्च अधिकारी हैं उनसे संपर्क करें, फिर वो ये निर्णय लेंगे कि कौन सी घटना के बारे में पुलिस को बताना चाहिए या नहीं बताना चाहिए। ओके, नेक्स्ट है ट्वेंटी वन, छात्रावास वार्डन को बच्चों की दवा का प्रबंधन कैसे करना चाहिए? तो उचित भंडारण और प्रशासन प्रोटोकॉल का पालन करके। नेक्स्ट है ट्वेंटी टू, छात्रावास वार्डन समावेशित और विविधता की संस्कृति को बढ़ावा कैसे दे सकता है? तो मतभेदों के बारे में सम्मानजनक चर्चा को प्रोत्साहित करना। ठीक है, कि कोई भी मतभेद अगर उनके बीच में है तो उस पर सब अच्छी सही चर्चा की जानी चाहिए और उसको प्रोत्साहित भी करना चाहिए। तो ये टोटल आपके ट्वेंटी टू क्वेश्चंस थे, काफ़ी ज़्यादा इम्पॉर्टेंट। वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you so much for watching.